Hello viewers, I Doctor S B K Lal welcome you all in my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। आज का वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाला है। आज हम चर्चा कर रहे हैं kidney cyst के बारे में। kidney cyst का नाम सुनते ही लोगों की हालत ख़राब हो जाती है और डर जाते हैं कि क्या होगा, किडनी फेल्योर तो नहीं हो जाएगा, क्या होगा, मतलब ये जानलेवा बीमारी है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। नाम के भयावहता से हम लोग नहीं विचलित हों। ज़रूरत है उसको समझने की। अगर उसको आप समझते हैं तो आप इसको बहुत आराम से ठीक कर सकते हैं। बहुत सामान्य सी बात है किडनी का सिस्ट होना। बहुत सारे मामले kidney cyst के ऐसे होते हैं जिसमें आपको पता चलता है कि, कि kidney cyst सालों साल से है और आदमी नॉर्मल लाइफ जी रहा है, कोई परेशानी नहीं होती है, कोई सिम्टम्स नहीं होता है। और आपको ये जान करके बहुत आश्चर्य होगा कि 50 साल के बाद kidney cyst होना बहुत सामान्य बात है। एक आंकड़ा के हिसाब से 50% जो लोग हैं वो kidney cyst से प्रभावित हो सकते हैं। क्या होता है kidney cyst? किडनी में आप देखेंगे कि जो थोड़ा ये पानी भर जाता है, उसका जो सरफेस है उसमें पानी भर भर जाता है। किडनी में के में गांठ हो सकता है, गांठ में पानी भर जाएगा या साइज में परिवर्तन हो जाएगा। तो ये जो फ्लूइड भरना है ये तो उसका मतलब, सिस्ट का मतलब ही होता है फ्लूइड फील्ड विथ सैक। तो ये किडनी के सरफेस पर हम देखते हैं कई बार कि वो पानी भर गया है, कभी इनर पोर्शन में। और इसकी भयावहता इस बात से बड़ी है कि ये छोटा है या बड़ा है, एक सिस्ट है या ज़्यादा बड़ा, ज़्यादा मात्रा में सिस्ट है, एक सिस्ट है तो मतलब <clears throat> बहुत सामान्य सी बात होती है। और ज़्यादा होता है और उससे कुछ ऑब्स्टेकल हो रहा है, पॉलीसिस्ट बन रहा है, तो फिर परेशानी होती है। साथ ही जब हम इसको इसका अध्ययन करते हैं, इस केस का अध्ययन करते हैं, तो हम इसको देखते हैं कि पेशेंट में हाइपरटेंशन है कि नहीं, पथरी है कि नहीं, ये जो सिस्ट बन रहा है उसमें पस तो नहीं हो गया है या मतलब कोई इन्फेक्शन तो नहीं हो गया है। इन बात का हम ध्यान रखें तो बहुत आराम से हम ये सिस्ट का इलाज कर सकते हैं। तो ज़रूरत है कि हम इस बात पर ध्यान रखें कि whether the cyst is mono और the cyst is poly. If the patient is suffering from the polycyst then we should take it seriously, but every polycyst is not so dangerous, no hazardous. तो इस बात का हम ध्यान रखें। और उसमें ये जो होता है इसका हम अध्ययन करते हैं, डॉक्टर जब इसको डायग्नोसिस करते हैं तो उसमें उनको देखना चाहिए कि बुखार तो नहीं हो गया, ये सिस्ट रैप्चर तो नहीं हो गया, ये ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं पैदा कर रहा है, पेशाब तो नहीं बाधित हो रहा है, या फिर डल एचिंग बैक पेन तो नहीं हो रहा है, ब्लड में यूरिन तो नहीं आ रहा है, और मतलब स्ट्रेनिंग ऑफ फॉर यूरिन तो नहीं हो रहा है, बार बार पेशाब के लिए अर्ज तो नहीं हो रहा है। इन सारे बात को हम ध्यान रखेंगे तो बहुत आराम से हम इसका इलाज कर सकते हैं।
और कभी कभी तो हम देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी हो गया है उसके सरफेस पर तो एक नीडल लगा करके जो सर्जन लोग होते हैं, थोड़ा पानी निकाल दिए। और पानी निकाल देने के बाद फिर आप ट्रीटमेंट दिए तो बहुत आराम से ये हो जाता है, ठीक हो जाता है। बुखार सब के मामले में हम देखे हैं कि एक <clears throat> पेशेंट मेरा दिल्ली में था तो दिल्ली में उसको बुखार उखार लग गया तो उसको भर्ती कराया गया। अब बुखार में भर्ती जब कराया गया तो उसको एनाल्जेसिक सब दे दिया जाता था। <clears throat> डॉक्टर उसको एंटीबायोटिक सब नहीं दे रहे थे। बाद में उसके एक संपर्की डॉक्टर जो बड़े नर्सिंग होम में काम कर रहे थे, जब उनको, उनसे ओपिनियन लिया गया तो उन्होंने इकोलाई का टेस्ट करवाया, पेशाब में इन्फेक्शन आया, किडनी में इन्फेक्शन आया, फिर एंटीबायोटिक चला तो एक आध सप्ताह में वो केस नॉर्मल हो गया, किडनी सब भी ठीक रहा और जो किडनी फ़ंक्शन टेस्ट है के एफ़ टी वो नॉर्मल था। इस हिसाब से वो बहुत आराम से ठीक भी हो गए और कुछ ऐसा भी नहीं हुआ। तो कई सिस्ट ऐसा होता है जो बहुत सामान्य होता है, उसका कोई लक्षण नहीं होता है और सालों साल तक रहता है, कोई दिक्कत ऐसी नहीं होती है। और ये तो हम इसमें होम्योपैथी के माध्यम से बताएँगे कि बिना सर्जरी के माध्यम से भी हम प्रभावी ढंग से kidney cyst का इलाज कर सकते हैं। और इसमें लेकिन जो बात है इसमें देखना चाहिए, हम इसको अल्ट्रासाउंड से, सीटी स्कैन से या एमआरआई से या मतलब बहुत रेयर केस में बायोप्सी सब की ज़रूरत होती है। बहुत सारा सिस्ट अपने आप भी समाप्त हो जाता है, तो इन बात को हम लोग जानें। और उसके बाद कुछ कुछ इसका सिम्टम्स होता है, कभी कभी कोई सिम्टम्स नहीं होता है तो कभी बैक पेन हो सकता है, कभी इन्फेक्शन होगा, कभी रैप्चर होगा। और कारण की बात करें तो परफेक्ट कारण की अभी पूरी पूरी जानकारी नहीं है, एक मत से हम नहीं कह सकते यही कारण है, यही कारण है, लेकिन कई बार ये एजिंग हो सकता है, हाइपरटेंशन हो सकता है, या मतलब ऑटोसोमल डिजीज हो सकता है, या मतलब कई बार नेफ, नेफ्रॉन में लाइनिंग होने के वजह से हो जाता है, या नेफ्रॉन ट्यूब में सूजन होने से हो सकता है। तो बहुत सारे इसके कारण हैं और इसके कारण पेशाब में भी एल्बुमिन आ सकता है। तो इसके साथ दो चार जांच हम लोग करवाते हैं, जैसे के एफ टी सब करवाए और उसके बाद डायग्नोसिस करके प्रॉपर वे में इलाज हुआ तो ये ठीक हो जाता है। होम्योपैथी में पाँच छः दवाई, सात दवाई का अगर मतलब डॉक्टर लोग बढ़िया से स्टडी करें तो बहुत ही मामले में हम समझ रहे हैं कि seventy five percent and above मामले में हम इसको kidney cyst को बहुत आराम से ठीक कर सकते हैं। तो उसी कड़ी में एक दवाई है थूजा। सबसे पहले हम थूजा की बात करते हैं। थूजा गांठ की भी दवाई है, थूजा वार्ड्स की भी दवाई है, थूजा एंटी साइकोटिक मेडिसिन का किंग है। पेशाब में भी जलन हो सकता है और पेशेंट को मस्सा भी हो सकता है, बार बार पेशाब की अर्जेंसी हो सकती है। तो कई डॉक्टर लोग जो होते हैं वो थूजा से शुरू करते हैं।
और कुछ मामले में अगर पेशाब में बहुत बर्निंग हो तो कुछ मामले में इसका शुरुआत सल्फ़र से एक खुराक सल्फ़र दे करके या थुजा दे करके 200 पावर में या वन एम में डॉक्टर लोग जज करते हैं। ये थोड़ा सा किडनी का मामला है तो जो अनुभवी जो डॉक्टर लोग हैं, physisian हैं, उनसे आप उनके निर्देशन में इलाज कराना ज़्यादा उचित है। तो कई डॉक्टर लोग सबसे पहले थूजा देते हैं, उसके बाद थूजा दे देने के बाद 24 घंटा तक कोई दवाई नहीं दी है। उसके बाद नंबर आता है कैंथेरिस का। इसका लक्षण की बात करें तो पेशाब में जलन होगा, कटिंग एंड बर्निंग पेन होगा, बूंद बूंद पेशाब होगा, पेशाब करते समय बहुत कष्ट होगा। और बीमारी के नाम की बात करें तो नेफ्राइटिस हो जाएगा, इन्फ्लामेशन इन किडनी भी हो सकती है, पेशाब करने के पहले और बाद में भी जलन हो सकती है और ड्यूरिंग पासिंग द यूरिन भी माने जलन हो सकता है। जलन इसका गाइडिंग सिम्टम्स है, इसको ध्यान में रख करके और कैंथेरिस दे देने के बाद पेशाब का फ्लो भी सुधरता है। और कई एक मामले में जो kidney cyst का प्रॉब्लम से जो रिलेटेड लक्षण है उसमें भी सुधार होता है। फिर हम देखते हैं कि kidney cyst के मामले में कुछ पेशेंट जो सूजन से सफरिंग सफ़र कर रहे होते हैं, उनके शरीर आँख के नज़दीक सूजन होगा, उनका जो आईलिड है उसमें देखेंगे हम कि सूजन हो जाता है, पाँव में सूजन हो जाता है, पेशाब में एल्बुमिन भी आ रहा है, पेशाब से आने के बाद कमजोरी हो जाती है, नेफ्रोटिक सिंड्रोम से ग्रस्त रहते हैं। और दर्द ऐसा होता है या तो दर्द पीठ में होगा या कभी-कभी पेशाब के रास्ता में भी होगा, डंक मारने जैसा दर्द होगा, स्टिचिंग स्टिंगिंग पेन होगा। तो इसमें ये सिस्ट को भी गलाता है, स्वेलिंग भी डाउन कर देगा और पेशाब में एल्बुमिन आने को भी रोक देगा। फिर एक दवाई है कि पेशाब में झाग आ रहा हो और उसके साथ डायग्नोसिस हुआ हो कि मतलब ये kidney cyst है, तो उसके लिए बहुत ही अच्छी दवा है सीरम एंगुइन। तीस पावर में देने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। आप कुछ मामले में हम देख सकते हैं कि सीरम क्रिएटिनिन भी बढ़ा हुआ है, तो उसमें भी सीरम एंगुइन बहुत अच्छी दवा है, काम करता है। और एक मेडिसिन आता है लाइकोपोडियम। तो राइट साइडेड जो किडनी का सिस्ट है और पेशाब में ब्लड भी आ सकता है, या उसका गाइडिंग सिम्टम्स है लाइकोपोडियम का कि पेशाब में लाल बालू का कण आना, तो kidney cyst के साथ साथ किडनी स्टोन भी हो सकता है। और बार बार एक बार ऑपरेशन करा दिए फिर स्टोन हो गया और उसके साथ साथ kidney cyst बन रहा है, तो उस मामले में हम देते हैं लाइकोपोडियम। फिर एक दवाई है तो लाइकोपोडियम, वो कितना देना चाहिए, तो शुरू शुरू में हम तीस पावर में देते हैं, अब बाद में इसका पोटेंसी बढ़ाते भी हैं, तो डॉक्टर इसका निर्देश, डॉक्टर के निर्देशन में इसको आप ले सकते हैं। फिर एक दवा है हेलोबोरस, तो हेलोबोरस को तीस पावर में देते हैं। कमजोरी, चक्कर, क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ, बच्चों का जो सिस्ट होता है, पेशाब गाढ़ा और डार्क डार्क कलर का, तो ये सिम्टम्स पर हम हेलोबोरस देते हैं। और एक दवाई है आर्सेनिक एल्बम, जब मतलब घबराहट, बेचैनी, घुट घुट पानी पीने के साथ अगर और पेशाब।
पेशाब में दुर्गंध और सबसे ज़्यादा बात है लक्षण इसका कि मृत्यु भय, उसमें पेशेंट को डर लगा कि मर तो नहीं जाऊंगा, इतना घबराहट हो तो हम आर्सेनिक एल्बम तीस पावर में।